Hello everyone, welcome to Dr. Meenu's Commerce IQ. This is our first video on the topic inflation. और इस सीरीज़ में हम चार या पांच वीडियोस कवर करेंगे और इन चार पांच वीडियो में हम इन्फ्लेशन को बहुत अच्छे तरह से पढ़ेंगे, समझेंगे, क्योंकि इसमें कंटेंट भी मैंने काफ़ी सारा लिया है, तो कंटेंट के साथ पढ़ेंगे और अच्छे से समझ में आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा नए नोटिफिकेशंस के लिए। पेन और रजिस्टर बिल्कुल साथ में रखिए क्योंकि नोट्स बनाने हैं और नोट्स के साथ पढ़ेंगे ताकि रिवीजन में हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं Inflation Accounting से। Inflation Accounting के लिए सबसे पहले जो वर्ड आता है हमारा इन्फ्लेशन, थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। है क्या इन्फ्लेशन? सभी जानते हैं इन्फ्लेशन क्या है। जैसे इन्फ्लेशन बहुत ही वाइड टॉपिक है ये, तो यहाँ सिर्फ ओवरव्यू लेंगे इन्फ्लेशन का। देखो, जब भी जो हमारी कमोडिटीज़ होती हैं तो कमोडिटीज़ के प्राइसेस बढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि महंगाई बढ़ रही है या इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है। क्लियर? हम ये भी कह सकते हैं कि जो मनी है उसकी परचेजिंग पावर कम हो रही है, बिल्कुल कह सकते हैं। देखो, कोई भी चीज़ है, अगर आज से पाँच साल पहले मैंने वो हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीदी है और आज मैं उसको फिर से ख़रीदना चाहता हूँ सेम चीज़ को, लेकिन उसको ख़रीदने के लिए मुझे वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ खर्च करने पड़ रहे हैं। That means जो मेरी हंड्रेड रुपीज़ थे आज उसकी वैल्यू कम हो गई है। पाँच साल पहले वो जो चीज़ परचेज कर सकती थी आज वो परचेज नहीं कर पा रही है, उसके लिए मुझे ज़्यादा पेमेंट करनी पड़ रही है, ज़्यादा मनी यूज़ करनी पड़ रही है। सिंपली क्या हुआ है, मेरी जो मनी है उसकी परचेजिंग पावर कम हो गई है। तो है क्या इन्फ्लेशन? बिल्कुल सिंपल सी बात है, जब चीज़ों की रेट बढ़ते हैं, average price level of the basket of the selected goods and services in economy increase over some period of time, and it is rise in the general level of prices which a unit of currency effectively buy less than it did in the prior periods. बिल्कुल जो पहले जो खरीद पा रही थी अब नहीं खरीद पा रही है, that means money की परचेजिंग पावर कम हो गई है और उसी को हम क्या कह सकते हैं, इन्फ्लेशन कह सकते हैं। So the decrease in the purchasing power of nations currency. तो इन्फ्लेशन का सिर्फ इतना ही हमें यहाँ ओवरव्यू चाहिए, बहुत ज़्यादा इसमें डीप में हमें नहीं पढ़ना है। अब बात करते हैं Inflation Accounting की। अब Inflation Accounting क्या, हमने देखा इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, चीज़ें जो कमोडिटीज़ हैं बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो हमने जो भी एसेट्स खरीदे थे उनकी जो प्राइजेस जब खरीदे थे तब कुछ और थे और अगर आज हम देखें तो उसके प्राइजेस कुछ और हैं। तो ये Inflation Accounting एक टेक्निक है जिससे कि हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रीस्टेट कर सकते हैं for showing the changes in the general price level. जो भी प्राइस में चेंजेस हुए हैं उनको शो करने के लिए अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को हमें क्या करना पड़ रहा है, रीइंस्टेट करना पड़ रहा है। To So that the effect of change in the price level of an accounting item could be eliminated, उसको खत्म करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए। And for this purpose different items are shown at their current values by making necessary adjustment. तो Inflation Accounting क्या हुई? सिंपल एक टेक्निक है जिसके द्वारा हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रीइंस्टेट करते हैं, जो हमारे चेंजेस हो गए हैं प्राइस लेवल में उनको एलिमिनेट करने के लिए by making necessary adjustment. Simple. ध्यान में देने वाली क्या बात है, अब हमें ये देखना है कि ये जो डिफरेंट आइटम्स हैं ये आइटम्स कौन से हैं। जब इन आइटम्स को समझ जाएंगे तब हम सारी चीज़ें समझ जाएंगे, क्योंकि देखो इफेक्ट जो होगा वो हर चीज़ पे सेम नहीं होगा इन्फ्लेशन का, कुछ चीज़ों पे कम होगा, कुछ चीज़ों पे ज़्यादा होगा, कुछ पे बिल्कुल भी नहीं होगा। तो अब हमें ये देखना है कि हमारे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसमें कौन से ऐसे आइटम हैं जो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होते हैं इन्फ्लेशन से और जो कम इफेक्ट होते हैं। तो अकॉर्डिंगली हमें क्या करना है, उनमें एडजस्टमेंट करना है। अच्छा, जब हमारे पास हिस्टोरिकल कॉस्ट अकाउंटिंग है, ऑलरेडी हमारे पास इतना अच्छा सिस्टम है हिस्टोरिकल कॉस्ट अकाउंटिंग का, तो हम इन्फ्लेशन पे क्यों जा रहे हैं, Inflation Accounting की क्या जरूरत पड़ी? क्या हम इसी में कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट नहीं कर सकते थे? ऑब्वियसली हिस्टोरिकल कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है? हिस्टोरिकल कॉस्ट अकाउंटिंग वो अकाउंटिंग है जिसमें कि हम अपने जो भी एसेट्स को एक्वायर करते हैं उसको उसके ओरिजिनल कॉस्ट पे लिखते हैं, रिकॉर्ड करते हैं बुक्स में ओरिजिनल कॉस्ट पे, ठीक है, when it is acquired by the company. और ये क्या है, ये हमारा एक गैप भी है, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल है। तो इसके रहते हुए हमें Inflation Accounting की क्यों जरूरत पड़ गई? Because historical accounting does not take into account the price level changes, ठीक है। तो Price Level Changes को ये नहीं दिखा पाती, इसलिए हमें Inflation Accounting की जरूरत पड़ गई। देखो जब भी हम Inflation Accounting करते हैं हमें हिस्टोरिकल कॉस्ट बेसिस पे अकाउंटिंग तो करनी ही पड़ेगी। दैट इज Inflation Accounting क्या है, वो सप्लीमेंट्री है, वो इसकी जगह नहीं ले सकती है। तो सबसे पहले हमें हिस्टोरिकल कॉस्ट अकाउंटिंग तो करनी ही पड़ेगी। अब ज़रूरत क्यों पड़ी? सबसे पहले थोड़ा सा लिमिटेशंस कुछ तो रही होंगी हिस्टोरिकल कॉस्ट में, तो हमें Inflation Accounting की जरूरत पड़ गई। सबसे पहला तो financial statement does not depict true and fair value. हमें पता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट इसलिए प्रिपेयर किए जाते हैं ताकि वो हमारी बिजनेस की वर्थ को ट्रू एंड फेयर रिप्रेजेंट करें। अब एक एग्जांपल लेते हैं, हमने एक एसेट परचेज किया वन लाख रुपीज़ का, क्लियर। अब हमने इस पर डेप्रिसिएशन लगा दिया, दो साल में डेप्रिसिएशन लग के इसकी वैल्यू बची हमारी बुक्स में एट्टी थाउजेंड, क्लियर। अब लेकिन अगर इसको हम दो साल बाद मार्केट में इसकी वैल्यूएशन करें तो इसकी वैल्यूएशन होगी, क्योंकि इन्फ्लेशन हो रहा है, प्राइजेस बढ़ रहे हैं, तो ये आ रहा है हमारा वन लाख फोर्टी थाउजेंड में।
लेकिन हमारी बुक्स में इसकी वैल्यू कितनी है, एटी थाउजेंड। तो हम कह सकते हैं कि हमारी बुक्स जो हैं, हमारे रिकॉर्ड जो हैं, वो हमारे true and fair value represent नहीं कर रही है। और यहीं से क्या हो गया, हमारा करंट वर्थ इज मिसलीडिंग। हमारी करंट वर्थ भी क्या हो गई, मिसलीड कर रही है हमें। करंट वर्थ क्या है हमारे टोटल एसेट्स में सिर्फ आउटसाइड लायबिलिटी माइनस कर देते हैं तो करंट वर्थ हो जाती है। तो वो करंट वर्थ भी क्या हो रही है हमारी, मिसलीड हो रही है, क्योंकि जो भी चीज़, जो आइटम, जो प्लांट या जो मशीनरी हमारे वन लाख फोर्टी थाउजेंड की है एट प्रेजेंट, वो हम अपनी बुक में कितने में शो कर रहे हैं, एटी थाउजेंड में शो कर रहे हैं। तो हमारी करंट वर्थ भी मिसलीडिंग है। And this is the limitation of historical cost accounting. Now एक बहुत इंपॉर्टेंट जो हमारा ड्रॉबैक है वो क्या है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट एसेट्स की क्या हो जाती है, बहुत ही डिफिकल्ट हो जाती है। अब इसी आइटम को हम लेते हैं, अगर हम यही प्लांट लें, ये हमारा प्लांट था वन लाख में जो हमने परचेज किया, फाइव ईयर बाद इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, नील हो जाएगी, और डेप्रिसिएशन हमने इस पर चार्ज कर लिया वन लाख का। क्लियर। अब हमें इसे रिप्लेस करने की ज़रूरत पड़ेगी। अब रिप्लेसमेंट के लिए फंड कितना अवेलेबल है हमारे पास, वन लाख, जबकि मार्केट में इसकी वैल्यू है फोर लाख। कैसे रिप्लेस करेंगे हम इसको, तो क्या आ गई, replacement of asset became very difficult, क्योंकि हमने ओरिजिनल कॉस्ट पे लगाया और उतने पाँच सालों में प्राइजेस इतना बढ़ गया कि हम उसको रिप्लेसमेंट कर नहीं कर पा रहे हैं उस ओरिजिनल फंड के बेसिस पे। तो ये हमारी क्या होगी, ड्रॉबैक हो गई। नेक्स्ट चलते हैं over statement of profit. Exactly देखो डेप्रिसिएशन चार्ज किया हमने, अपने ग्रॉस प्रॉफिट से डेप्रिसिएशन को चार्ज किया। अगर मैंने कोई भी डेप्रिसिएशन सपोज करें, यही हमने ट्वेंटी थाउजेंड का डेप्रिसिएशन चार्ज किया एसेट की वैल्यू के बेसिस पे, और प्रॉफिट आया मेरा, सपोज करते हैं वन लाख का प्रॉफिट आया, net profit after charging depreciation, जबकि ये मैंने ओरिजिनल कॉस्ट पे किया। अगर मैं इसको करंट कॉस्ट पे करती हूँ तो यही डेप्रिसिएशन मेरा फोर्टी थाउजेंड का आता, क्योंकि फोर लाख है इसकी कॉस्ट, तो यही मेरा डेप्रिसिएशन कितना आता, फोर्टी थाउजेंड का आता। तो यहाँ मैं फोर्टी थाउजेंड और माइनस करती तो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर्टी, तो ये प्रॉफिट मेरा कितना शो होना चाहिए था, एटी थाउजेंड शो होना चाहिए था। दैट मीन्स मैंने जो डेप्रिसिएशन चार्ज किया वो कम चार्ज किया और मेरा प्रॉफिट उसकी वजह से क्या हो गया, ओवर स्टेटेड हो गया, ज़्यादा हो गया। और इसके ड्रॉबैक तो हमें पता ही है, टैक्स ज़्यादा पे करना पड़ेगा, है ना, ज़्यादा प्रॉफिट है तो क्या क्या ड्रॉबैक्स होंगे, टैक्स ज़्यादा पे करना पड़ेगा, डिविडेंड ज़्यादा पे करना पड़ेगा, है ना। जब हमारा प्रॉफिट इतना दिख रहा है शेयर होल्डर्स को तो शेयर होल्डर तो डिमांड करेंगे डिविडेंड की। फर्दर जो हमारे वर्कर्स हैं, जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, वो सैलरी के लिए करेंगे या और जो एक्सपेंसेस हैं उनके लिए करेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमारे ड्रॉबैक्स हो गई ओवर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट की। तो इन सारी वजह से, इन जितने भी हमारी ये चीज़ें हैं, इनकी वजह से हमें क्या ज़रूरत पड़ी, Inflation Accounting की। अब हमने देख लिया वाई Inflation Accounting, क्योंकि हिस्टोरिकल कॉस्ट में कुछ कमियां थी, इस वजह से हमें Inflation Accounting पे जाना पड़ा। लेकिन What are the effect of price level changes, कहाँ इफेक्ट हो रहे हैं? अभी हमने बताया ना कुछ डिफरेंट आइटम्स हैं जिन पे डिफरेंटली इफेक्ट पड़ता है प्राइस लेवल का। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट या इनकम स्टेटमेंट पे। इनकम, इनकम स्टेटमेंट में क्या है हमारे पास, सैलरी है, wages, sales, wages, salary, commission, insurance. अब इनको देखो, ये जो हम पे करते हैं एक्सपेंसेस, ये इनकी, अ, करंट वैल्यू पे होती हैं। भाई देखो जितना भी कमीशन था उतना कमीशन पे किया हमने, अगर सेल्स पे कमीशन पे किया, वन थाउजेंड का कमीशन आया तो हमने वन थाउजेंड पे कर दिया। सैलरी पे करनी थी थर्टी थाउजेंड की सैलरी पे करनी थी, हमने थर्टी थाउजेंड की सैलरी पे कर दी। ये जितने भी हमारे आइटम्स हैं वो जनरली क्या है, करंट प्राइजेस पे हैं। तो ये क्या है, they are not so much affected by the price level changes. Price level से कौन से आइटम ज़्यादा इफेक्ट होंगे, जो लॉन्ग टर्म में एक्विजिशन हुए हैं या लॉन्ग टर्म्स के हैं। तो अब हमने देखा कि ये आइटम हमारे अफेक्टेड नहीं है, तो इनके लिए हमें एडजस्टमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। अब देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आता है एक हमारा सीओजीएस। सीओजीएस कैसे निकालते हैं हम, opening stock plus purchases minus closing stock. अब यहाँ देखो, ये जब हमने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बनाया तो इसमें हमारे पास रॉ मटेरियल था, रॉ मटेरियल हमने परचेज किया था किसी एक रेट पे और उस रॉ मटेरियल को हमने फिनिश गुड में कन्वर्ट किया। तो अब यहाँ हमें नहीं, नहीं पता कि हमने जो रॉ मटेरियल परचेज किया था वो कौन से टाइम पे परचेज किया था। तो इससे क्या इफेक्ट पड़ा, हमारे कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड पे इफेक्ट पड़ा कि वो हमारे करंट प्राइजेस पे नहीं है, क्योंकि जब हमने उसको बनाया इसमें एक सिग्निफिकेंट चेंज आता था हमारी कॉस्ट प्राइस में और मार्केट प्राइस में। क्योंकि सबसे पहले तो हमें देखना है कि रॉ मटेरियल हमने कौन सा यूज़ करा है, ठीक है। लेकिन इसके लिए हम कुछ हमारे पास मेथड है, जैसे लीफो मेथड है, last in first out method, उसको हम यूज़ करके इसको देख सकते हैं। तो इसका जो ट्रीटमेंट होगा वो आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे। अभी फिलहाल हम ये देखते हैं कि हमारे इफेक्ट कौन कौन से आइटम होते हैं। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमारा इफेक्ट हुआ, that means इसमें हमें एडजस्टमेंट करने की जरूरत पड़ेगी। Then valuation of closing inventory, अभी हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री भी आया, क्योंकि क्लोजिंग इन्वेंट्री क्या था, it is based on the COGS, COGS के ऊपर ही तो बेस है ये भी क्लोजिंग इन्वेंट्री, यहीं से तो बन के गया है ये। अब इसमें भी हमें नहीं पता कि रॉ मटेरियल कौन सा हमने यूज़ किया है, तो इसमें भी एक सिग्निफिकेंट डिफरेंस आ गया हमारा कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस में, तो यहाँ हमें एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। Then comes the depreciation. अभी देखो लास्ट में हमने डेप्रिसिएशन पढ़ा, जब हम ओरिजिनल कॉस्ट पे लगा रहे हैं डेप्रिसिएशन तो वो हमारे एसेट्स के रिप्लेसमेंट के लिए भी पूरा नहीं हो रहा है और उसकी वजह से हमारा प्रॉफिट भी ओवरस्टेटेड हो रहा है। तो एक डेप्रिसिएशन ये हमारा क्या है, ऐसा आइटम है जिसके लिए हमें एडजस्टमेंट की रिक्वायरमेंट है। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ये तीन इंपॉर्टेंट आइटम्स हैं जिनके लिए हमें रिक्वायरमेंट है एडजस्टमेंट की, कि हमें Inflation Accounting जब करेंगे तो इन, इनको एडजस्ट करेंगे। अब आते हैं बैलेंस शीट पे। बैलेंस शीट में क्या क्या चीज़ें हैं, देखो एसेट साइड में debtor, B R, cash, prepaid expenses, short term investment, ये सारी चीज़ें क्या हैं हमारे They are acquired for the short term period and they are near to the market value, so not much affected. ये भी सेम है, कैश मेरे पास है तो वो कैश की तो उतनी ही वैल्यू है, तो जितना है उतना ही रहेगा, वो रखे रखे बढ़ेगा तो नहीं। बिल्स रिसीवेबल, भाई जिसको मैंने, जिसको मुझे पेमेंट करनी है, जो मुझे पेमेंट कर रहा है टेन थाउजेंड की, तो वो मुझे टेन थाउजेंड की ही पेमेंट करेगा। जो मेरा डेटर है वो ये तो नहीं होगा ना कि प्राइस बढ़ गई है चलिए टेन थाउजेंड की जगह आपको इलेवन थाउजेंड कर देते हैं क्योंकि प्राइस बढ़ गया है, है ना, Price Level Changes हो गए हैं या इंडेक्स हमारा चेंज हो गया है, वो क्या करेगा टेन थाउजेंड की पेमेंट करेगा। तो ये सारे जो है रिसीवेबल हैं ये हमारे पास एट करंट वैल्यू, क्योंकि ये हमारे करंट वैल्यू पे हैं, तो ये भी हमारे पास ज़्यादा इफेक्टेड नहीं है, तो इनके लिए भी हमें कोई ज़्यादा बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। अब करते हैं क्लोजिंग स्टॉक। लास्ट स्लाइड में हम बात कर चुके हैं क्लोजिंग स्टॉक की। क्लोजिंग स्टॉक इफेक्ट करता है तो उसको हम एडजस्ट करेंगे। Now fix assets in the long term investment are most affected, क्योंकि फिक्स असेट्स हमने बहुत लंबे टाइम के लिए एक्वायर करे हैं, उन पर डेप्रिसिएशन लगवाना है और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हमारे हैं, तो ये सारे मोस्ट इफेक्टेड आइटम है, तो हमें इनके लिए क्या करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा इनके आइटम्स को। अब बात करते हैं इंटेंजिबल एसेट्स की। इंटेंजिबल एसेट्स कौन से हुए हमारे, गुडविल हो गया, कॉपीराइट हो गए, पेटेंट हो गए। देखो इनकी कोई बहुत डेफिनेट वैल्यू तो होती नहीं है कि हमने बताया कि हमारी जो गुडविल है उसकी इतनी ही वैल्यू है, ये हम वैल्यू करते हैं जब भी हमें रिक्वायरमेंट होती है, तो इनकी कोई डेफिनेट वैल्यू नहीं होती, तो इनको बहुत आसानी से अमोर्टाइज कर सकते हैं, राइट ऑफ कर सकते हैं। अगर हमें लग रहा है कि ज़्यादा हो रही है तो राइट ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए भी हमें बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं फिक्टिशियस एसेट्स पे। बैलेंस शीट की बात करें एसेट साइड में, तो फिक्टिशियस एसेट्स हुए हमारे। अब फिक्टिशियस एसेट्स की कोई मार्केट वैल्यू नहीं होती है। फिक्टिशियस में कौन से आते हैं हमारे, प्रीमियम एक्सपेंसेस हो गए, discount on issue of share हो गई, या आ, आ, हमारे ऐसे आइटम हो गए जो फिक्टिशियस एसेट्स हैं, डेफर्ड रेवेन्यू है, ठीक है। तो उन उनकी कोई मार्केट वैल्यू तो है नहीं, अगर हम उसको मार्केट में सेल करने जाएं, प्रीमियम एक्सपेंसेस को मार्केट में सेल करें तो वैल्यू थोड़ा ना मिलेगी, तो इन पे कोई इफेक्ट नहीं होता और इनके लिए भी हमें एडजस्टमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। अब हम लाइबिलिटी साइड में आते हैं, तो लाइबिलिटी साइड में अगेन करंट लाइबिलिटीज, जैसे हमारे करंट एसेट्स थे वैसे ही हमारी करंट लाइबिलिटीज जितनी भी होती है वो भी मार्केट वैल्यू पे होती है और हमें एक्चुअल अमाउंट ही पे करना है at the end of year. अगर मेरे क्रेडिटर ट्वेंटी थाउजेंड के हैं तो मैं अपने क्रेडिटर को ट्वेंटी थाउजेंड ही पे कर रही हूँ, that means बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ ही नहीं है प्राइस लेवल का उन पर। क्यों क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि वो थ्रू आउट द ईयर हमारे मेंटेन होते हैं, एक्वायर होते हैं और वो हमारी मार्केट वैल्यू पे ही रहते हैं, करंट वैल्यू पे ही रहते हैं, इसलिए उनमें एडजस्टमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है।
अब आते हैं लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ के लिए। डिबेंचर्स हो गए या नेटवर्थ हो गई, ये भी हमारे इफेक्ट होती हैं, जैसे हमारे फिक्स एसेट्स या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इफेक्ट हुए थे। लेकिन फ़र्क इतना है कि जब लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ अगर प्राइस लेवल इंक्रीज होता है तो जो हमारा बर्डन होता है ना लाइबिलिटीज़ का, वो डिक्रीज होता है, और अगर प्राइस लेवल डिक्रीज हुआ तो हमारा बर्डन इंक्रीज होता है। कैसे होता है ये मैं समझाऊंगी आपको। सपोज करो हमारे डिबेंचर्स थे, हमें डिबेंचर्स थे वन लाख के, ठीक है, पाँच साल पहले हमने दिए थे और अब हमें रिडीम करनी है, तो फाइव ईयर अगो इनकी वैल्यू कितनी थी, वन लाख थी। अगर अब हम एक जनरल प्राइस इंडेक्स देखें, इंडेक्स के अकॉर्डिंग देखें, तो आज उस वन लाख की वैल्यू कितनी है हमारे पास, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है वैल्यू। तो क्या हम अपने डिबेंचर होल्डर को वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड पे करेंगे? नो, हम तो वही अमाउंट पे करेंगे ना जो एग्रीड था, वन लाख। वन लाख के डिबेंचर्स थे, अब रिडीम करके उनको वापस वन लाख ही तो देंगे हम, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड नहीं देंगे। तो हमें क्या फ़ायदा हुआ, इन वन लाख की वैल्यू आज वन ट्वेंटी है, but still we are paying one lakh. तो देखो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ को होल्ड करने में क्या हुआ, हमारा गेन हो जाता है और बर्डन जो होता है वो लाइबिलिटीज़ का डिक्रीज हो जाता है। क्लियर हुआ? चलिए अब नेक्स्ट पे चलते हैं हम। Objectives of inflation accounting. Inflation accounting के ऑब्जेक्टिव क्या क्या हैं? सबसे पहले तो देखो जो भी हमारे हिस्टोरिकल कॉस्ट के जो ड्रॉबैक्स थे वो हमारी Inflation Accounting दूर करती है। तो to give true and fair view of the business, business की जो वेल ट्रू एंड फेयर देती है, क्योंकि हमें हमने क्या करा है, जो भी हमारे आइटम्स थे उनको करंट वैल्यू पे स्टेट कर लिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट के आइटम्स को। तो अब हमारी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो करंट हमारी जो पिक्चर है फेयर पिक्चर दे रहे हैं। Now to remove the various distortions which financial statement based on historical cost suffer. अब हिस्टोरिकल कॉस्ट में कई सारे डिस्टॉर्शंस थे, ओवर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट था, रिप्लेसमेंट कॉस्ट नहीं हो रही थी, वो सारे क्या हो रहे हैं इससे दूर हो रहे हैं। जब हम हर साल अपने अकाउंटिंग को रीइंस्टेट कर रहे हैं करंट वैल्यूज़ पे, तो हम रिप्लेसमेंट के लिए भी हमारे पास फंड है और प्रॉफिट भी हमारा ओवर स्टेटेड नहीं हो रहा है, तो सारे जो डिस्टॉर्शन थे वो क्या हो रहे हैं, दूर हो रहे हैं। To provide more meaningful inter period comparison. अब जब कम, हम हम अपने टाइम देख रहे हैं ना कि अगर हम अपने पिछले साल को इस साल से कंपैरिजन करते हैं तो वो कंपैरिजन क्या हो जाता है हमारा, एक मीनिंगफुल कंपैरिजन हो जाएगा, क्योंकि हमने क्या करा है उनको करंट प्राइसेस पे देख लिया है। देखो एक चीज़ हम दस साल पुरानी चीज़ों को आज करंट से अगर कंपेयर करते हैं तो ऑब्वियसली उसमें कुछ ना कुछ बुराई तो होगी ही, तो वो क्या होता है, वो इस Inflation Accounting से क्लियर हो जाएगी। Now to provide adequate fund for the replacement, ये हम बात कर चुके हैं। डेप्रिसिएशन अगर हम करंट कॉस्ट पे लगाएंगे या REPLACEMENT COST पे लगाएंगे तो हमारे रिप्लेसमेंट के लिए फंड भी प्रिपेयर हो जाएगा। To check capital erosion in the form of higher dividend, हमने क्या करा था, ओवरस्टेटेड प्रॉफिट थे ना, ओवरस्टेटेड प्रॉफिट थे और उनकी वजह से क्या था, डिविडेंड भी इंक्रीज हो गया था हमारा। तो हमारी क्या इन जनरल हमारा प्रॉफिट नहीं था, लेकिन क्योंकि हमने Inflation Accounting के अकॉर्डिंग अपने प्रॉफिट को नहीं मेंटेन किया था तो प्रॉफिट ज़्यादा शो हो रहा था और उस प्रॉफिट के बेसिस पे हम डिविडेंड ज़्यादा कर रहे थे, दे रहे थे, तो हमारी क्या हो रही थी, कैपिटल इरोजन हो रहा था ना। Now to help management in the decision making, obviously management क्या करता है, डिसीजन मेकिंग करता है और उसको सही इन्फॉर्मेशन मिलेंगी तो सही डिसीजन मेकिंग होगी। चलिए next, limitations of inflation accounting. Limitations क्या है, देखो हर कोई चीज़ अगर इसमें लिमिटेशंस ना होती तो हम हिस्टोरिकल कॉस्ट की जगह इसी को ना यूज़ करते, है ना। तो हर चीज़ की लिमिटेशंस होती हैं, तभी हम इसको नहीं यूज़ कर पा रहे हैं, तभी इसको एज अ सप्लीमेंट हम यूज़ करते हैं। जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है तभी हम Inflation Accounting यूज़ कर लेते हैं, टेक्निक्स यूज़ कर लेते हैं अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को करंट फिगर्स पे लाने के लिए। अब है depreciation charge represent the recovery of original cost. Depreciation का मतलब क्या होता है, आपकी जो ओरिजिनल कॉस्ट आपने पे की है उसको रिकवर करना, ठीक है। तो ऑब्वियसली हिस्टोरिकल कॉस्ट में क्या है, लॉजिकल है, हम रिकवरी तो करते हैं, हम क्यों उसको नई प्राइस पे दिखाएं फिर नया डेप्रिसिएशन चार्ज करें। Now at the time of replacement not exactly same asset is installed. अगर 10 साल बाद मुझे एसेट को रिप्लेस करने के लिए ज़रूरत पड़ी तो क्या मैं सेम ही एसेट इंस्टॉल करूँगी? नो, नई टेक्नोलॉजी है, नए एसेट्स अवेलेबल रहेंगे, तो ज़रूरी नहीं है कि मुझे वही एसेट इंस्टॉल करना पड़े और ज़रूरी नहीं है कि वो इतना महंगा ही हो। नई टेक्नोलॉजी है, कॉस्ट कम हो गई है, तो हो सकता है वो मुझे लेस प्राइस पे भी मिल जाए, तो मैं ये क्यों सोचती हूँ कि वो आगे आने वाले टाइम पे महंगा ही मिलेगा। Now no generally accepted method of ascertaining replacement cost, ये सबसे बड़ी ड्रॉबैक है क्योंकि जैसे हमारी हिस्टोरिकल कॉस्ट जनरली एक्सेप्टेड है, ऐसे इसमें कोई ऐसी टेक्निक नहीं है कि जो सब एक्सेप्ट उसको कर लें, एक यूनिवर्सल हो और सभी उसको यूज़ करें। तो रिप्लेसमेंट के लिए हम आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास कई सारे मेथड्स हैं, कोई फर्म अपने हिसाब से कोई मेथड लगाती है, दूसरी फर्म दूसरा मेथड लगाती है, तो जो हमारा कंपैरिजन है ना वो बहुत ही मुश्किल हो जाता है। Profit depreciation charges and value of asset ascertain on the basis of this acceptable not accepted by tax authorities.
ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। जो भी हम इन्फ्लेशन बेसिस पे डेप्रिसिएशन लगाते हैं या प्रॉफिट निकालते हैं या एसेट्स की वैल्यू को एसरटेन करते हैं, वो हमारी टैक्स अथॉरिटी को मान्य नहीं है। तो प्रॉब्लम क्या हुई, टैक्स तो हमें उतना ही देना पड़ेगा, अपने उसी प्रॉफिट पे देना पड़ेगा। क्लियर? अब it is never ending process, बिल्कुल ख़त्म तो होगी नहीं, इन्फ्लेशन तो बढ़ा है। जब भी हम आ, हर साल हमें अपने हिस्टोरिकल कॉस्ट बनाएंगे, उसके बाद फिर Inflation Accounting करेंगे, तो एक तरह से बहुत ही कंफ्यूजिंग हो जाएगा, बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और एक्सपेंसेस भी हो जाएगा। दो दो तरह के हमें रखने पड़ेंगे, हिस्टोरिकल कॉस्ट के लिए अकाउंटेंट रखें, इन्फ्लेशन के लिए हमें स्पेशलिस्ट रखने पड़ेंगे, वैल्यूअर्स रखने पड़ेंगे। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी है, कंफ्यूजिंग भी, एक्सपेंसिव भी हो जाएगा। It may also lead to window dressing and the people may adjust account. ये भी बहुत बड़ी इसकी ड्रॉबैक हो गई, क्योंकि ये रिप्लेसमेंट कॉस्ट का कोई एक हमारे पास यूनिवर्सल नहीं है कि एक ही कॉस्ट से हम इसी मेथड से निकालें, तो डिफरेंट मेथड्स हैं, तो बिजनेस हाउसेस डिफरेंट मेथड को यूज़ करेंगे और अपने प्रॉफिट्स को, अपने जो आ, उनके नेटवर्थ है उसको डिफरेंटली शो करने की कोशिश करेंगे। तो उससे क्या हो जाएगी, विंडो ड्रेसिंग की जो हमारी एक टेंडेंसी है वो बढ़ जाएगी और लोग अपने हिसाब से उसको स्टार्ट करेंगे। क्लियर? देखो इस वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन कवर किया है इन्फ्लेशन का। यहाँ से हमें चीज़ें समझ में आ गई कि कौन सी चीज़ों पे इफेक्ट होता है, कौन सी चीज़ों पे नहीं इफेक्ट होता है। जब हमें पता चल गया कि किन चीज़ पे इफेक्ट हो रहा है तो अब अब आगे देखना है कि उनको कैसे करेक्ट किया जाए। क्लियर? नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे टेक्निक्स ऑफ Inflation Accounting, जिसमें हमें अपनी करंट फिगर्स को, अपनी जो हिस्टोरिकल फिगर्स हैं उनको करंट फिगर पे कन्वर्ट करना है। क्लियर? और अगर कोई डाउट है आपकी, कोई क्वेरीज हैं तो please feel free to comment your doubt and queries regarding the topic. Subscribe the channel for the new updates. All the best. Thank you. Have a nice day.